मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। हर Mann Ki Baat से पहले देश के हर कोने से, हर आयु वर्ग के लोगों से Mann Ki Baat को लेकर के ढेर सारे सुझाव आते हैं। आकाशवाणी पर आते हैं, Narendra Modi ऐप पर आते हैं, माई गॉव के माध्यम से आते हैं, फ़ोन के द्वारा आते हैं, रिकॉर्डेड मैसेज के द्वारा आते हैं। और जब कभी कभी मैं उसे समय निकाल करके देखता हूँ तो मेरे लिए एक सुखद अनुभव होता है। इतनी विविधताओं से भरी हुई जानकारियाँ मिलती हैं। देश के हर कोने में शक्तियों का अंबार पड़ा है। साधक की तरह समाज में खपे हुए लोगों का अनगिनत योगदान। दूसरी तरफ शायद सरकार की नज़र भी नहीं जाती होगी, ऐसी समस्याओं का भी अंबार नज़र आता है। शायद व्यवस्था भी आदी हो गई होगी, लोग भी आदी हो गए होंगे। और मैंने पाया है कि बच्चों की जिज्ञासाएं, युवाओं की महत्वाकांक्षाएं, बड़ों के अनुभव का निचोड़, भांति भांति की बातें सामने आती हैं। हर बार जितने इनपुट्स Mann Ki Baat के लिए आते हैं, सरकार में उसका डिटेल एनालिसिस होता है। सुझाव किस प्रकार के हैं, शिकायतें क्या हैं, लोगों के अनुभव क्या हैं। आमतौर पर देखा गया है कि मनुष्य का स्वभाव होता है दूसरे को सलाह देने का। ट्रेन में, बस में जाते और किसी को खांसी आ गई तो तुरंत दूसरा आके कहे कि ऐसा करो। सलाह देना, सुझाव देना, ये जैसे मानो हमारे यहाँ स्वभाव में है। शुरू में Mann Ki Baat को लेकर के भी जब सुझाव आते थे, सलाह के शब्द सुनाई देते थे, पढ़ने को मिलते थे, तो हमारी टीम को भी यही लगता था कि ये बहुत सारे लोग को शायद आदत होगी। लेकिन हमने ज़रा बारीकी से देखने की कोशिश की तो मैं सचमुच में इतना भाव विभोर हो गया। ज़्यादातर सुझाव देने वाले लोग वो हैं, मुझ तक पहुंचने का प्रयास करने वाले लोग वो हैं जो सचमुच में अपने जीवन में कुछ न कुछ करते हैं। कुछ अच्छा हो उस पर वो अपनी बुद्धि, शक्ति, सामर्थ्य, परिस्थिति के अनुसार प्रयत्नरत है। और ये चीज़ें जब ध्यान में आई तो मुझे लगा कि ये सुझाव सामान्य नहीं है, ये अनुभव के निचोड़ से निकले हुए हैं। कुछ लोग सुझाव इसलिए भी देते हैं कि उनको लगता है कि अगर यही विचार वहाँ जहाँ काम कर रहे हैं वो विचार अगर और लोग सुने और उसका एक व्यापक रूप मिल जाए तो बहुत लोगों को फ़ायदा हो सकता है। और इसलिए उनकी स्वाभाविक इच्छा रहती है कि Mann Ki Baat में अगर इसका जिक्र हो जाए। ये सभी बातें मेरी दृष्टि से अत्यंत सकारात्मक है।
मैं सबसे पहले तो अधिकतम सुझाव जो कि कर्मयोगियों के हैं, समाज के लिए कुछ न कुछ कर गुजरने वाले लोगों के हैं, मैं उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ। इतना ही नहीं, मैं किसी बात को जब मैं उल्लेख करता हूँ तो ऐसी ऐसी चीज़ें ध्यान में आती हैं तो बड़ा ही आनंद होता है। पिछली बार Mann Ki Baat में कुछ लोगों ने मुझे सुझाव दिया था, फूड वेस्ट हो रहा है उसके संबंध में चिंता जताई थी और मैंने उल्लेख किया। और जब उल्लेख किया तो उसके बाद Narendra Modi ऐप पर, माई गॉव पर देश के अनेक कोने में से अनेक लोगों ने कैसे कैसे इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ फूड वेस्ट को बचाने के लिए क्या क्या प्रयोग किए हैं। मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि हमारे देश में खास करके युवा पीढ़ी लंबे अरसे से इस काम को कर रही है। कुछ सामाजिक संस्थाएं करती हैं तो हम कई वर्षों से जानते आए हैं, लेकिन मेरे देश के युवा इसमें लगे हुए हैं, ये तो मुझे बाद में पता चला। कईयों ने मुझे वीडियोज भेजे हैं। कई स्थान हैं जहाँ रोटी बैंक चल रही है। लोग रोटी बैंक में अपने यहाँ से रोटी जमा करवाते हैं, सब्जी जमा करवाते हैं और जो नीडी लोग हैं वे वहाँ से प्राप्त भी कर लेते हैं। देने वाले को भी संतोष होता है, लेने वाले को भी कभी नीचा नहीं देखना पड़ता है। समाज के सहयोग से कैसे काम होते हैं, इसका ये उदाहरण है। आज अप्रैल महीना पूर्ण हो रहा है, आखिरी दिवस है। एक मई को गुजरात और महाराष्ट्र का स्थापना दिवस है। इस अवसर पर दोनों राज्यों के नागरिकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोनों राज्यों ने विकास की नई नई ऊंचाइयों को पार करने का लगातार प्रयास किया है, देश की उन्नति में योगदान दिया है और दोनों राज्यों में महापुरुषों की अविरत श्रृंखला और समाज के हर क्षेत्र में उनका जीवन हमें प्रेरणा देता रहता है। और इन महापुरुषों को याद करते हुए राज्य के स्थापना दिवस पर दो हज़ार बाईस आज़ादी के पचहत्तर साल हम अपने राज्य को, अपने देश को, अपने समाज को, अपने नगर को, अपने परिवार को कहाँ पहुँचाएंगे, इसका संकल्प लेना चाहिए। उस संकल्प को सिद्ध करने के लिए योजना बनानी चाहिए और सभी नागरिकों के सहयोग से आगे बढ़ना चाहिए। मेरी इन दोनों राज्यों को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। एक जमाना था जब क्लाइमेट चेंज ये एकेडमिक वर्ल्ड का विषय रहता रहा, सेमिनार का विषय रहता था, लेकिन आज हम लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी में हम अनुभव भी करते हैं, अचरज भी करते हैं। कुदरत ने भी खेल के सारे नियम बदल दिए हैं। हमारे देश में मई जून में जो गर्मी होती है वो इस बार मार्च अप्रैल में अनुभव करने की नौबत आ गई। और मुझे Mann Ki Baat पर जब मैं लोगों के सुझाव ले रहा था तो ज़्यादातर सुझाव इन गर्मी के समय में क्या करना चाहिए उस पर लोगों ने मुझे दिए हैं। वैसे सारी बातें प्रचलित हैं, नया नहीं होता है, लेकिन फिर भी समय पर उसका पुनःस्मरण बहुत काम आता है। कोई श्रीमान प्रशांत कुमार मिश्र, टी एस कार्तिक, ऐसे अनेक मित्रों ने पक्षियों की चिंता की है। उन्होंने कहा कि बालकनी में, छत पे पानी रखना चाहिए। और मैंने देखा है कि परिवार के छोटे छोटे बालक इस बात को बखूबी करते हैं। एक बार उनको ध्यान में आ जाए कि पानी क्यों भरना चाहिए तो वो दिन में दस बार देखने जाते हैं कि जो बर्तन रखा है उसमें पानी है कि नहीं है, और देखते रहते हैं कि पक्षी आए कि नहीं आए। हमें तो लगता है कि ये खेल चल रहा है, लेकिन सचमुच में बालक मन में ये संवेदनाएं जगाने का एक अद्भुत अनुभव होता है। आप भी कभी देखिए, पशु पक्षी के साथ थोड़ा सा भी लगाव एक नए आनंद की अनुभूति कराता है। कुछ दिन पहले मुझे गुजरात से श्रीमान जगत भाई ने अपनी एक किताब भेजी, सेव the sparrows, और जिसमें उन्होंने गौरैया की संख्या जो कम हो रही है उसकी चिंता तो की है, लेकिन स्वयं ने मिशन मोड में उसके संरक्षण के लिए क्या प्रयोग किए हैं, क्या प्रयास किए हैं, बहुत अच्छा वर्णन उस किताब में है। वैसे हमारे देश में तो पशु पक्षी प्रकृति उसके साथ सहजीवन की बात उस रंग से हम रंगे हुए हैं, लेकिन फिर भी ये आवश्यक है कि सामूहिक रूप से ऐसे प्रयासों को बल देना चाहिए। जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था तो दाऊदी बोहरा समाज के धर्मगुरु सैयदना साहब को सौ साल हुए थे। वे एक सौ तीन साल तक जीवित रहे थे और उनके सौ साल निमित्त बोहरा समाज ने बुरहानी फाउंडेशन के द्वारा इस पैरों को बचाने के लिए बहुत बड़ा अभियान चलाया था। इसका शुभारंभ करने का मुझे अवसर मिला था। करीब बावन हजार बर्ड फीडर्स उन्होंने दुनिया के कोने कोने में वितरित किए थे। Guinness book of world record में भी उसको स्थान मिला था।
कभी कभी हम इतने व्यस्त होते हैं तो अखबार देने वाला, दूध देने वाला, सब्जी देने वाला, पोस्टमैन, कोई भी हमारे घर के दरवाजे से आता है, लेकिन हम भूल जाते हैं कि गर्मी के दिन है, जरा पहले उसको पानी का तो पूछें। नौजवान दोस्तों, कुछ बातें आपके साथ भी तो मैं करना चाहता हूँ। मुझे कभी कभी चिंता हो रही है कि हमारी युवा पीढ़ी में कई लोगों को कंफर्ट जोन में ही ज़िंदगी गुजारने में मजा आती है। माँ बाप भी बड़े एक रक्षात्मक अवस्था में ही उनको लालन पालन करते हैं। कुछ दूसरे एक्सट्रीम भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर कंफर्ट जोन वाला नज़र आता है। अब परीक्षाएं समाप्त हो चुकी हैं, वैकेशन का मज़ा लेने के लिए योजनाएं बन चुकी होगी। समर वैकेशन गर्मियां होने के बाद भी ज़रा अच्छा लगता है। लेकिन मैं एक मित्र के रूप में आपका वैकेशन कैसा जाए, कुछ बातें करना चाहता हूं। मुझे विश्वास है कुछ लोग जरूर प्रयोग करेंगे और मुझे बताएंगे भी। क्या आप वैकेशन के इस समय का उपयोग, मैं तीन सुझाव देता हूं, उसमें से तीनों करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन तीन में से एक करने का प्रयास करें। ये देखें कि न्यू एक्सपीरियंस हो, प्रयास करें कि न्यू स्किल का अवसर लें, कोशिश करें कि जिसके विषय में न कभी सुना है, न देखा है, न सोचा है, न जानते हैं, फिर भी वहां जाने का मन करता है और चले जाएं। New places, new experiences, new skills. कभी कभार किसी चीज को टीवी पर देखना या किताब में पढ़ना या परिचितों से सुनना और उसी चीज को स्वयं अनुभव करना, तो दोनों में आसमान जमीन का अंतर होता है। मैं आपसे आग्रह करूंगा, इस वैकेशन में जहां भी आपकी जिज्ञासा है उसे जानने के लिए कोशिश कीजिए, नया एक्सपेरिमेंट कीजिए। एक्सपेरिमेंट पॉजिटिव हो, थोड़ा कंफर्ट जोन से बाहर ले जाने वाला हो। हम मध्यम वर्गीय परिवार के हैं, सुखी परिवार के हैं। क्या दोस्तों कभी मन करता है कि रिजर्वेशन किए बिना रेलवे के सेकंड क्लास में टिकट लेकर के चढ़ जाए, कम से कम चौबीस घंटे की सफर करें, क्या अनुभव आता है? उन पैसेंजरों की बातें क्या है, वो स्टेशन पे उतर के क्या करते हैं? शायद साल भर में जो सीख नहीं पाते हैं, उस चौबीस घंटे की विदाउट रिजर्वेशन वाली भीड़ भाड़ वाली ट्रेन में सोने को भी न मिले, खड़े खड़े जाना पड़े। कभी तो अनुभव कीजिए। मैं ये नहीं कहता हूं बार बार करिए, एक आध बार तो करिए। शाम का समय हो, अपना फुटबॉल लेकर के, वॉलीबॉल लेकर के, या कोई भी खेलकूद का साधन लेकर के तद्दन गरीब बस्ती में चले जाएं, उन गरीब बालकों के साथ खुद खेलिए। आप देखिए, शायद जिंदगी में खेल का आनंद पहले कभी नहीं मिला होगा, ऐसा आपको मिलेगा। समाज में इस प्रकार की जिंदगी गुजारने वाले बच्चों को जब आपके साथ खेलने का अवसर मिलेगा, आपने सोचा है उनके जीवन में कितना बड़ा बदलाव आएगा? और मैं विश्वास करता हूं एक बार जाएंगे, बार बार जाने का मन कर जाएगा। ये अनुभव आपको बहुत कुछ सिखाएगा। कई वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशंस सेवा के काम करते रहते हैं। आप तो गूगल गुरु से जुड़े हुए हैं, उस पर ढूंढिए, किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के साथ पंद्रह दिन बीस दिन के लिए जुड़ जाइए, चले जाइए, जंगलों में चले जाइए। कभी कभी बहुत समर कैंप लगते हैं, पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लगते हैं, कई प्रकार के विकास के लिए लगते हैं, उसमें शरीक हो सकते हैं। लेकिन साथ साथ कभी आपको लगता है कि आपने ऐसे समर कैंप किए हो, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स किया हो, आप बिना पैसे लिए समाज के उन लोगों के पास पहुंचे जिनको ऐसा अवसर नहीं है, और जो आपने सिखाया उनको सिखाएं। कैसे किया जा सकता है, आप उनको सिखा सकते हैं। मुझे इस बात की भी चिंता सता रही है कि टेक्नोलॉजी दूरियां कम करने के लिए आई, टेक्नोलॉजी सीमाएं समाप्त करने के लिए आई, लेकिन उसका दुष्परिणाम ये हुआ है कि एक ही घर में छह लोग एक ही कमरे में बैठे हो, लेकिन दूरियां इतनी हो कि कल्पना ही नहीं कर सकते। क्यों? हर कोई टेक्नोलॉजी से कहीं और बिजी हो गया है। सामूहिकता भी एक संस्कार है, सामूहिकता एक शक्ति है। दूसरा, मैंने कहा कि स्किल, क्या आपका मन नहीं करता है कि आप कुछ नया सीखें? आज स्पर्धा का युग है, एग्जामिनेशन में इतने डूबे हुए रहते हैं, उत्तम से उत्तम अंक पाने के लिए खप जाते हैं, खो जाते हैं। वैकेशन में भी कोई न कोई कोचिंग क्लास लगा रहता है, अगली एग्जाम की चिंता रहती है। कभी कभी डर लगता है कि रोबोट तो नहीं हो रही हमारी युवा पीढ़ी, मशीन की तरह जिंदगी नहीं गुजार रही। दोस्तों, जीवन में बहुत कुछ बनने के सपने अच्छी बात है, कुछ कर गुजरने के इरादे अच्छी बात है और करना भी चाहिए। लेकिन ये भी देखिए कि अपने भीतर जो ह्यूमन एलिमेंट है वो तो कहीं कुंठित नहीं हो रहा है। हम मानवीय गुणों से कहीं दूर तो नहीं चले जा रहे हैं। स्किल डेवलपमेंट में इस पहलू पर थोड़ा बल दिया जा सकता है क्या? टेक्नोलॉजी से दूर खुद के साथ समय गुजारने का प्रयास, संगीत का कोई वाद्य सीख रहे हैं, कोई नई भाषा के पांच पचास वाक्य सीख रहे हैं, तमिल हो, तेलुगु हो, असमिया हो, बांग्ला हो, मलयालम हो, गुजराती हो, मराठी हो, पंजाबी हो, कितनी विविधताओं से भरा हुआ देश है और नजर करें तो हमारे अगल बगल में कोई न कोई सिखाने वाला मिल सकता है। स्विमिंग नहीं आता तो स्विमिंग सीखें, ड्राइंग करें, भले उत्तम ड्राइंग नहीं आएगा लेकिन कुछ तो कागज पे हाथ लेकर लगाने की कोशिश करें, आपका भीतर की जो संवेदना है वो प्रकट होने लग जाएगी। कभी कभी छोटे छोटे काम जिसको हम कहते हैं, हमें क्यों न मन करे हम सीखें। आपको कार ड्राइविंग सीखने का मन करता है क्या? कभी ऑटो रिक्शा सीखने का मन करता है क्या? आप साइकिल तो चला लेते हैं, लेकिन थ्री व्हीलर वाली साइकिल जो लोगों को लेकर के जाते हैं, कभी चलाने की कोशिश की है? आप देखिए, ये सारे नए प्रयोग, ये स्किल ऐसी है, आपको आनंद भी देगी और जीवन को एक दायरे में जो बांध दिया है ना, उसे आपको बाहर निकाल देगी। आउट ऑफ बॉक्स कुछ करिए दोस्तों, जिंदगी बनाने का यही तो अवसर होता है। और आप सोचते होंगे कि सारी एग्जाम समाप्त हो जाए, कैरियर के नए पड़ाव पर जाऊंगा तब सीखूंगा, तो वो तो मौका नहीं आएगा, फिर आप दूसरी झंझट में पड़ जाएंगे। और इसलिए मैं आपसे कहूंगा, अगर आपको जादू सीखने की शौक हो तो ताश के पत्तों की जादू सीखिए, अपने यार दोस्तों को जादू दिखाते रहिए। कुछ न कुछ ऐसी चीजें जो आप नहीं जानते हैं उसको जानने का प्रयास कीजिए, उससे आपको जरूर लाभ होगा। आपके भीतर की मानवीय शक्तियों को चेतना मिलेगी, विकास के लिए बहुत अच्छा अवसर बनेगा। मैं अपने अनुभव से कहता हूं, दुनिया को देखने से जितना सीखने समझने को मिलता है, जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। नए नए स्थान, नए नए शहर, नए नए नगर, नए नए गांव, नए नए इलाके, लेकिन जाने से पहले कहां जा रहे हैं उसका अभ्यास, और जाकर के एक जिज्ञासु की तरह उसे देखना, समझना, लोगों से चर्चा करना, उनसे पूछना, ये अगर प्रयास किया तो उस देखने का आनंद कुछ और होगा। आप जरूर कोशिश कीजिए और तय कीजिए, ट्रैवलिंग ज़्यादा न करें, एक स्थान पर जाकर के तीन दिन चार दिन लगाइए, फिर दूसरे स्थान पर जाइए, वहां तीन चार दिन लगाइए। इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं चाहूंगा, और ये भी सही है कि आप जब जा रहे हैं तो मुझे तस्वीर भी शेयर कीजिए, क्या नया देखा, कहाँ गए थे। आप हैशटैग इनक्रेडिबल इंडिया इसका उपयोग करके अपने इन अनुभवों को शेयर कीजिए। दोस्तों, इस बार भारत सरकार ने भी आपके लिए एक बड़ा अच्छा अवसर दिया है।
नई पीढ़ी तो नगद से करीब करीब मुक्त ही हो रही है, उसके कैश की जरूरत नहीं है, वो डिजिटल करेंसी में विश्वास करने लग गई है। आप तो करते हैं, लेकिन इसी योजना से आप कमाई भी कर सकते हैं। आपने सोचा है? भारत सरकार ने एक योजना है, अगर भीम ऐप जो कि आप डाउनलोड करते होंगे, आप उपयोग भी करते होंगे, लेकिन किसी और को रिफर करें, किसी और को जोड़ें, और वो नया व्यक्ति अगर तीन ट्रांजैक्शन करे, आर्थिक कारोबार तीन बार करें, तो इस काम करने के लिए आपको दस रुपये की कमाई होती है। आपके खाते में सरकार की तरफ से दस रुपया जमा हो जाएगा। अगर दिन में आपने बीस लोगों से करवा लिया तो आप शाम होते होते दो सौ रुपया कमा लेंगे। व्यापारियों को भी कमाई हो सकती है, विद्यार्थियों को भी कमाई हो सकती है। और ये योजना चौदह अक्टूबर तक है। डिजिटल इंडिया बनाने में आपका योगदान होगा। न्यू इंडिया के आप एक प्रहरी बन जाएंगे। तो वैकेशन का वैकेशन और कमाई की कमाई, रिफर एंड अर्न। आमतौर पर हमारे देश में वी I P culture के प्रति एक नफरत का माहौल है, लेकिन ये इतना गहरा है कि मुझे अभी अभी अनुभव हुआ। जब सरकार ने तय कर दिया कि अब हिंदुस्तान में कितना ही बड़ा व्यक्ति क्यों न हो, वो अपनी गाड़ी पर लाल बत्ती लगा करके नहीं घूमेगा। वो एक प्रकार से वी I P culture का सिंबल बन गया था। लेकिन अनुभव ये कहता था कि लाल बत्ती तो व्हीकल पर लगती थी, गाड़ी पर लगती थी, लेकिन धीरे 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 वो दिमाग में घुस जाती थी और दिमागी तौर पर वी I P culture पनप चुका है। अभी तो लाल बत्ती गई है, इसके लिए कोई ये तो दावा नहीं कर पाएगा कि दिमाग में जो लाल बत्ती घुस गई है वो निकल गई होगी। मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग एक फ़ोन कॉल आया। खैर, उस फ़ोन में उन्होंने आशंका भी व्यक्त की है, लेकिन उससे मैं इतना अंदाज आता है इस फ़ोन कॉल से कि सामान्य मानवीय चीज़ें पसंद नहीं करता है, उसे दूरी महसूस होती है।
नमस्कार प्रधानमंत्री जी, मैं शिवा चौबे बोल रही हूँ जबलपुर मध्य प्रदेश से। मैं गवर्नमेंट के रेड बीकन लाइट बैन के बारे में कुछ बोलना चाहती हूँ। आ, मैंने एक लाइन पढ़ी न्यूज़पेपर में जिसमें लिखा था every Indian is a V I P on a road. ये सुन के मुझे बहुत गर्व महसूस हुआ और खुशी भी हुई कि आज मेरा टाइम भी उतना ही जरूरी है। मुझे ट्रैफिक जैम में नहीं फंसना है और मुझे किसी के लिए रुकना भी नहीं है। तो मैं आपको दिल से बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ इस डिसीजन के लिए। और ये जो आपने स्वच्छ भारत अभियान चलाया है, इसमें हमारा देश ही नहीं साफ हो रहा है, हमारी रोडों से वी I P की दादागिरी भी साफ हो रही है। तो उसी लिए धन्यवाद।
सरकारी निर्णय से लाल बत्ती का जाना वो तो एक व्यवस्था का हिस्सा है, लेकिन मन से भी हमें प्रयत्नपूर्वक इसे निकालना है। हम सब मिलकर के जागरूक प्रयास करेंगे तो निकल सकता है।
न्यू इंडिया का हमारा कंसेप्ट यही है कि देश में वी I P की जगह पर ई पी आई का महत्व बढ़े। और जब मैं वी I P के स्थान पर ई पी आई कह रहा हूं तो मेरा भाव स्पष्ट है, एवरी पर्सन is important. हर व्यक्ति का महत्व है, हर व्यक्ति का महात्म्य है। सवा सौ करोड़ देशवासियों का महत्व हम स्वीकार करें, सवा सौ करोड़ देशवासियों का महात्म्य स्वीकार करें, तो महान सपनों को पूरा करने के लिए कितनी बड़ी शक्ति एकजुट हो जाएगी। हम सबने मिलकर के करना है। मेरे प्यारे देशवासियों, मैं हमेशा कहता हूं कि हम इतिहास को, हमारी संस्कृति को, हमारी परंपराओं को बार बार याद करते रहें। उससे हमें ऊर्जा मिलती है, प्रेरणा मिलती है। इस वर्ष हम सवा सौ करोड़ देशवासी संत रामानुजाचार्य जी की एक हजारवीं जयंती मना रहे हैं। किसी न किसी कारणवश हम इतने बंद गए, इतने छोटे हो गए कि ज़्यादा से ज़्यादा शताब्दियों तक का ही विचार करते रहे। दुनिया के अन्य देशों के लिए तो शताब्दी का बड़ा महत्व होगा, लेकिन भारत इतना पुरातन राष्ट्र है कि उसके नसीब में हजार साल और हजार साल से भी पुरानी यादों को मनाने का अवसर हमें मिला है। एक हजार साल पहले का समाज कैसा होगा, सोच कैसी होगी, थोड़ी कल्पना तो कीजिए। आज भी सामाजिक रूढ़ियों को तोड़ करके निकलना हो तो कितनी दिक्कत होती है। एक हजार साल पहले कैसा होता होगा, बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि रामानुजाचार्य जी ने समाज में जो बुराइयां थी, ऊंच नीच का भाव था, छूत अछूत का भाव था, जातिवाद का भाव था, इसके खिलाफ बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी थी। स्वयं ने अपने आचरण द्वारा समाज जिनको अछूत मानता था उनको गले लगाया था। हजार साल पहले उनके मंदिर प्रवेश के लिए उन्होंने आंदोलन किए थे और सफलतापूर्वक मंदिर प्रवेश करवाए थे। हम कितने भाग्यवान हैं कि हर युग में हमारे समाज की बुराइयों को खत्म करने के लिए हमारे समाज में से ही महापुरुष पैदा हुए हैं। संत रामानुजाचार्य जी के एक हजारवीं जयंती मना रहे हैं, तब सामाजिक एकता के लिए, संगठन में शक्ति है इस भाव को जगाने के लिए उनसे हम प्रेरणा लें। भारत सरकार भी कल एक मई को संत रामानुजाचार्य जी की स्मृति में एक स्टैम्प रिलीज करने जा रही है। मैं संत रामानुजाचार्य जी को आदरपूर्वक नमन करता हूं, श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं।
मेरे प्यारे देशवासियों, कल एक मई का एक और भी महत्व है। दुनिया के कई भागों में उसे श्रमिक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और जब श्रमिक दिवस की बात आती है, लेबर की चर्चा होती है, लेबरर्स की चर्चा होती है, तो मुझे बाबा साहब आम्बेडकर की याद आना बहुत स्वाभाविक है। और बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि आज श्रमिकों को जो सहूलियतें मिली हैं, जो आदर मिला है, उसके लिए हम बाबा साहब के आभारी हैं। श्रमिकों के कल्याण के लिए बाबा साहब का योगदान अविस्मरणीय है। आज जब मैं बाबा साहब की बात करता हूँ, संत रामानुजाचार्य जी की बात करता हूँ, तो बारहवीं सदी के कर्नाटक के महान संत और सामाजिक सुधारक जगतगुरु बसवेश्वर जी की भी याद आती है। कल ही मुझे एक समारोह में जाने का अवसर मिला। उनके वचनामृत के संग्रह को लोकार्पण का वो अवसर था। बारहवीं शताब्दी में कन्नड़ भाषा में उन्होंने श्रम, श्रमिक, उस पर गहन विचार रखे हैं। कन्नड़ भाषा में उन्होंने कहा था, काय कवे कैलाश। उसका अर्थ होता है आप अपने परिश्रम से ही भगवान शिव के घर कैलाश की प्राप्ति कर सकते हैं। यानी कि कर्म करने से ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। दूसरे शब्दों में कहें तो श्रम ही शिव है। मैं बार बार श्रमेव जयते की बात करता हूं, डिग्निटी ऑफ लेबर की बात करता हूं। मुझे बराबर याद है, भारतीय मजदूर संघ के जनक और चिंतक, जिन्होंने श्रमिकों के लिए बहुत चिंतन किया, ऐसे श्रीमान दत्तोपंत जी ठेंगड़ी कहा करते थे, एक तरफ माओवाद से प्रेरित एक विचार थी कि दुनिया के मजदूर एक हो जाओ, और दत्तोपंत ठेंगड़ी कहते थे मजदूरों आओ दुनिया को एक करें। एक तरफ कहा जाता था workers of the world unite, भारतीय चिंतन से निकली हुई विचारधारा को लेकर के दत्तोपंत ठेंगड़ी कहा करते थे वर्कर्स यूनाइट the world. आज जब श्रमिकों की बात करता हूं तो दत्तोपंत ठेंगड़ी जी को याद करना बहुत स्वाभाविक है। मेरे प्यारे देशवासियों, कुछ दिन के बाद हम बुद्ध पूर्णिमा मनाएंगे। विश्व भर में भगवान बुद्ध से जुड़े हुए लोग उत्सव मनाते हैं। विश्व आज जिन समस्याओं से गुजर रहा है, हिंसा, युद्ध, विनाश लीला, शस्त्रों की स्पर्धा, जब ये वातावरण देखते हैं तो तब बुद्ध के विचार बहुत ही रिलेवेंट लगते हैं।
और भारत में तो अशोक का जीवन युद्ध से बुद्ध की यात्रा का उत्तम प्रतीक है। मेरा सौभाग्य है कि बुद्ध पूर्णिमा के इस महान पर्व पर यूनाइटेड नेशंस के द्वारा वेसाक डे मनाया जाता है। इस वर्ष ये श्रीलंका में हो रहा है। इस पवित्र पर्व पर मुझे श्रीलंका में भगवान बुद्ध को श्रद्धा सुमन अर्पित करने का एक अवसर मिलेगा, उनकी यादों को ताज़ा करने का अवसर मिलेगा। मेरे प्यारे देशवासियों, भारत ने हमेशा सबका साथ सबका विकास इसी मंत्र को लेकर के आगे बढ़ने का प्रयास किया है। और जब हम सबका साथ सबका विकास कहते हैं तो वो सिर्फ भारत के अंदर ही नहीं, वैश्विक परिवेश में भी है और खास करके हमारे अड़ोस पड़ोस देशों के लिए भी है। हमारे अड़ोस पड़ोस के देशों का साथ भी हो, हमारे अड़ोस पड़ोस के देशों का विकास भी हो। अनेक प्रकल्प चलते हैं। पांच मई को भारत दक्षिण एशिया सैटेलाइट लॉन्च करेगा। इस सैटेलाइट की क्षमता तथा इससे जुड़ी सुविधाएं दक्षिण एशिया के आर्थिक तथा डेवलपमेंटल प्राथमिकताओं को पूरा करने में काफी मदद करेगी। चाहे नेचुरल रिसोर्सेज मैपिंग की बात हो, टेलीमेडिसिन की बात हो, एजुकेशन का क्षेत्र हो या अधिक गहरी I T connectivity हो, पीपल टू पीपल संपर्क का प्रयास हो, साउथ एशिया का ये उपग्रह हमारे पूरे क्षेत्र को आगे बढ़ने में पूरा सहायक होगा। पूरे दक्षिण एशिया के साथ सहयोग बढ़ाने के लिए भारत का एक महत्वपूर्ण कदम है, अनमोल नजराना है। दक्षिण एशिया के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का यह एक उपयुक्त उदाहरण है। दक्षिण एशियाई देशों जो कि साउथ एशिया सैटेलाइट से जुड़े हैं, मैं उन सब का इस महत्वपूर्ण प्रयास के लिए स्वागत करता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। मेरे प्यारे देशवासियों, गर्मी बहुत है, अपनों को भी संभालिए, अपने को भी संभालिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।